शख्स यहाँ पे देख रहे हैं वो है बेअंत सिंह, बॉडीगार्ड रहे Indira Gandhi को और उनको मारने में भी बेअंत सिंह का हाथ रहा है। दो बार लोकसभा का चुनाव लड़ा और एक बार विधानसभा का। तो आपको लगता है इतना स्पेस है, आपको लोग वोट कर पाएंगे?
किसी ने भी श्री गुरु ग्रंथ साहब की जो बेअदबी हुई थी उसका इंसाफ दिलाने में कोई भी आज तक सफल नहीं रहा है। ना ये चाहते हैं कि सिखों को इंसाफ मिले। ये जो बेअदबी हुई थी ये हुई शिरोमणि अकाली दल के टाइम में थी, तो अगर ये चाहते तभी जो गोलियां चली हैं ये सारा कुछ ये कंट्रोल कर सकते थे। अगर ये सिखों को इंसाफ मिल जाता तो शायद अमृतपाल कभी आते ही ना आगे।
Punjab की राजनीति में वैसे तो उथल पुथल चलता रहता है। हमारे साथ इस वक्त जो शख्स है वो है सरबजीत सिंह खालसा, सीधा उन्हीं से बात करते हैं। और पीछे जो आप शख्स यहाँ पे देख रहे हैं वो है बेअंत सिंह, बॉडीगार्ड रहे Indira Gandhi को और उनको मारने में भी बेअंत सिंह का हाथ रहा है। फांसी की सजा भी हुई, लेकिन उसके बाद राजनीति में तीन बार सरबजीत सिंह खालसा ने अपना हाथ अपनाया है, लेकिन जीत अभी तक हासिल नहीं हुई है। सर, दो बार आपने विधानसभा, दो बार लोकसभा का चुनाव लड़ा और एक बार विधानसभा का, लेकिन बात यह आती है सामने कि इस सब के बीच में क्या ऐसे लोगों का स्पेस है जहां पे आप अपनी राजनीति कर पाएं और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत में ये सब जो आप बोल रहे हैं लड़ने की लड़ाई लोकसभा की, तो आपको लगता है इतना स्पेस है, आपको लोग वोट कर पाएंगे?
वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। मैडम, सबसे पहले तो ये बात है कि जो हमारे फादर साहब हैं, इनकी जो ये सिख कौम के जो सबसे फर्स्ट रो है कुर्बानियों की, सिख कौम की, ये उनमें आते हैं। वैसे तो कुर्बानी सबकी मतलब एक ही है, तो सेक्रीफाइस तो तकरीबन जान का ही होता है ना। तो मैडम ये जो फादर साहब है, इनके हमेशा ही फॉलोअर्स, इनको मानने वाले हमेशा सिख कौम में थे, हैं और रहेंगे। अब मुझे भी मैडम, मैंने कोई, मेरा मन नहीं था इलेक्शंस कॉन्टेस्ट करने का, लेकिन Faridkot से स्पेशल लोग आए, मुझे कहा कि आप कॉन्टेस्ट करें, तो मैंने कहा जी भाई मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, है ना। तो फिर उन्होंने कहा जी नहीं आप, हम सारा कुछ करेंगे, फाइनेंस का भी करेंगे, सारे प्रोग्राम बनाएंगे, आप हमारे साथ चलो। उसके बाद मैडम जब अखबार में आ गया एक बार, तो मैडम उसके बाद मुझे डेली दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह कॉल्स आती हैं कि आप कब आ रहे हो, कब आ रहे हो, हम आपके साथ हैं, हमारी पूरी फैमिली आपको वोट डालेगी। इसलिए मैडम मुझे ज़्यादा उत्साह हो गया है।
Faridkot में वैसे तो सारे आर्टिस्ट हैं वो मैदान में उतर रहे हैं। मोहम्मद सदीक, हालांकि उनका नाम घोषित नहीं किया गया है, करमजीत हैं, उसके अलावा हम हंसराज हंस के, किस तरह से देखते हैं अपने प्रतिद्वंदियों को और मुद्दा आप क्या उठाएंगे?
मैडम ये जो मेरे प्रतिद्वंदी हैं, इनकी सब ये रूलिंग में आ चुके हैं, मेजॉरिटी में, सेंट्रल गवर्नमेंट, इसमें स्टेट गवर्नमेंट में भी इनकी पार्टीज आ चुकी है। मैडम जो मुद्दा है ना, सबसे पहले सिख होने के नाते सबसे पहले हमें होता है श्री गुरु ग्रंथ साहब जी। देखो जब ये पार्टीज सब अब भी आपकी पार्टी झाड़ू के मतलब मेजॉरिटी में है, लेकिन मैडम किसी ने भी श्री गुरु ग्रंथ साहब की जो बेअदबी हुई थी उसका इंसाफ दिलाने में कोई भी आज तक सफल नहीं रहा है, ना ये चाहते हैं कि सिखों को इंसाफ मिले।
लेकिन जो पंथिक मुद्दे आप बात कर रहे हैं वो तो शिरोमणि अकाली दल भी बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं हम तो यहीं के लोग हैं, यहीं के मुद्दे उठा रहे हैं, तो उसका कैसे देख रहे हैं आप?
मैडम ये जो बेअदबी हुई थी ये हुई शिरोमणि अकाली दल के टाइम में थी, तो अगर ये चाहते तभी जो गोलियां चली हैं ये सारा कुछ ये कंट्रोल कर सकते थे, लेकिन नहीं हुआ। इन्होंने मतलब नहीं उतना इंटरेस्ट लिया कि सिखों को इंसाफ मिलना चाहिए।
पर लेकिन संसद में भी उन्होंने बंदी सिख का मुद्दा उठाया है या फिर बाकी सिखों का मुद्दा, आप कैसे देखते हैं कि ये जो इश्यूज हैं क्या आप उठाने की सोच रहे हैं या आपको लगता है कि कोई और पार्टी उसको ठीक से एड्रेस कर?
मैडम एक्चुअली ये जो बंदी सिंहों का मुद्दा है ना, ये बंदी सिंह आज के तो नहीं है, बीस बीस तीस तीस साल हो गए हैं, ओवर हुए को भी बीस बीस साल हो गए हैं सजा। मैडम ये जब रामूवालिया साहब उधर गए थे यूपी में, वहां एक ही बंदी सिंह था, मुझे अब नाम नहीं याद आ रहा, उन्होंने तभी जेल मंत्री थे और उन्होंने तभी रिलीज कर दिया था। जब मैडम बादल की सरकार थी पंजाब में, ये सब कुछ कर सकते थे, ये सबको रिलीज कर सकते थे, मतलब इंसाफ दे सकते थे सिखों को, लेकिन नहीं मैडम ये सफल नहीं हुए। ये एक्चुअली इनका ये चाहते ही नहीं है कि सिखों को इंसाफ मिले।
अमृतपाल का मुद्दा कैसे देखते हैं, क्योंकि हाल फिलहाल में उनके जो माँ बाप हैं उनके ऊपर भी एक्शन हुआ, जेल भी भेजा गया, किस तरह से देखते हैं?
मैडम एक्चुअली ना देखो, जब तक सरकार सिखों को बराबर नहीं बिठाएगी, अपने उन सिखों को दबाने की कोशिश करती रहेगी। ये जब जब मैडम सिखों को दबाने की कोशिश की गई है तब तब सिखों ने रिवोल्ट किया है। तो ये भी वही रिवोल्ट का ही नतीजा है। जैसे मैंने आपको अभी बताया दो तीन मुद्दे हैं जो ये उसी के कारण है मैडम। अमृतकाल पाल का जो भी ये सिस्टम मतलब चल रहा है, ये अगर ये सिखों को इंसाफ मिल जाता तो शायद अमृतपाल कभी आते ही ना आगे।
अच्छा, एक आखिरी सवाल पूछना चाहेंगे, इसके अलावा कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो Faridkot के मुद्दे जो आप लोगों के सामने जनता के बीच लेके जाना चाहेंगे?
मैडम मुद्दा है सबसे पहले तो महाराज का बेअदबी का, उसके बाद मैडम ये जो नशे चल रहे हैं पंजाब में, ये बहुत बुरा हाल है पंजाब का, यूथ का।
किसानों का मुद्दा नहीं उठाएंगे? किसान काफी विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं।
नहीं मैडम वो भी उठाएंगे ना, फिर फिर किसानों का मुद्दा भी उठाएंगे। और मैडम एक ये जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है जो जो पंजाब में बहुत डाउन है, इसको हम, क्योंकि मैडम अगर हम इनको आने वाली जनरेशन को कुछ समझाना चाहते हैं तो उन्हें एजुकेट करना पड़ेगा, हम तभी समझा सकते हैं, उसके बिना इनको नहीं समझा सकते।
तो मैदान में काफी लोग उतर रहे हैं और Faridkot की बात करें तो आर्टिस्ट की लड़ाई है, उसी बीच में सरबजीत सिंह खालसा हैं, वो भी चुनौती देने के लिए मैदान में उतर रहे हैं और काफी कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं। उन्होंने कहा है कि बाकी लोग क्या करें, पर ये मानना है कि पहले इनको सफलता ना मिली हो लेकिन इस बार इनको सफलता जरूर मिलेगी। कैमरा पर्सन चांदीराम के साथ कमलजीत संधू, मोहाली, Aaj Tak.